Hello everyone, welcome to ITI study channel. आज का हमारा टॉपिक है Electrician Second Year का D.C. Motor. इससे पहले मैंने आपको D.C. Generator का पूरा चैप्टर समझा दिया है और उसके जो वीडियो है वो आप प्लेलिस्ट पर जा कर के देख सकते हो। तो आज हमारा जो टॉपिक है वो D.C. Motor है। पहले तो D.C. Motor की डेफिनेशन देखते हैं कि D.C. Motor क्या होती है। विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करती है। D.C. Motor की डेफिनेशन क्या हो गई? विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करती है। और D.C. Motor का सिद्धांत क्या होता है? D.C. Motor विद्युत चुंबकीय खिंचाव के सिद्धांत पर कार्य करती है। अगर आपको क्वेश्चन पूछे D.C. Motor की डेफिनेशन, तो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करती है और ये मोटर होती है वह विद्युत चुंबकीय खिंचाव के सिद्धांत पर कार्य करती है। और ये होता क्या है, इस सिद्धांत के अनुसार यदि किसी चुंबकीय क्षेत्र में अवस्थित धारावाही चालक अपना एक स्वयं का चुंबकीय क्षेत्र स्थापित करता है और एक ही स्थान पर कार्यरत दो चुंबकीय क्षेत्रों की जो प्रतिक्रिया होती है, उन प्रतिक्रियाओं के फलस्वरूप चालक में एक घुमाव बल उत्पन्न हो जाता है। इस प्रकार इसमें एक घुमाव बल उत्पन्न होता है। अब D.C. Motor के भाग, पार्ट्स ऑफ D.C. Motor. अब D.C. Motor के भी वही भाग होते हैं जो D.C. Generator के होते हैं। इनके भागों में कोई भी प्रकार का कोई डिफरेंस या कोई अंतर नहीं होता है। जैसे D.C. Generator के कौन-कौन से भाग होते हैं, वो कि वो D.C. Motor के होंगे। जैसे योक है, field pole, armature, commutator, carbon brush, rocker arm, bearing, shaft, ये सभी जो D.C. Generator के भाग थे वो कि वो D.C. Motor के भाग होते हैं। और इन दोनों की जो संरचना होती है वह भी एक समान होती है। D.C. Motor के जो पार्ट्स के बारे में मैंने आपको बताया, तो D.C. Generator के जो मैंने फर्स्ट या सेकंड वीडियो डाला है उसमें आप उसके पार्ट्स के बारे में पूरा एक एक अच्छी तरह से समझा हुआ है, तो आप वापस उसी प्लेलिस्ट में जाकर के उसको आप वापस देख सकते हो। अगला इसमें अब फ्लेमिंग के बाएँ हाथ का नियम कि इसमें फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल है वह क्या होता है। किसी चुंबकीय क्षेत्र में अवस्थित विद्युत धारावाही चालक में उत्पन्न घुमाव बल की दिशा को ज्ञात करने के लिए फ्लेमिंग ने बाएँ हाथ के नियम को बनाया है, जो इस प्रकार से व्यक्त किया हुआ है। यानी जो फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल है वह धारावाही चालक में घुमाव बल की दिशा को ज्ञात करने के लिए इसका प्रयोग किया गया है। और फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियम के अनुसार क्या होता है वो देखो कि यदि किसी बाएं हाथ की प्रथम दो अंगुलियां, बाएं हाथ का मतलब लेफ्ट हैंड, यदि बाएं हाथ की प्रथम दो अंगुलियां और अंगूठे को परस्पर समकोण बनाते हुए इस प्रकार फैलाते हैं कि जो प्रथम अंगुली होती है वह चुंबकीय क्षेत्र की दिशा तथा मध्यमा अंगुली होती है वह चालक में विद्युत धारा के प्रवाह की दिशा को इंगित करे तो अंगूठा होगा वह चालक में घुमाव की दिशा को इंगित करेगा। यही फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल है। ये देखो इसमें ये फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल इस तरह से, ये लेफ्ट हैंड है अपना, बाएं हाथ का है, इनकी जो ती-, अ, दो अंगुलियां और एक अंगूठे को इस प्रकार फैलाते हैं कि वो एक दूसरे के समकोण के ऊपर रहे। तो ये जो अंगूठा है ये किसको दिशा को इंगित करेगा, ये विद्युत धारा के मतलब घुमाव, अ, बल की दिशा को इंगित करता है। और ये जो प्रथम अंगुली होती है वो फ्लक्स या उसके चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को इंगित करेगी और ये जो मध्यमा यानी जो मिडल अंगुली होती है वह विद्युत धारा के प्रवाह की दिशा को इंगित करती है। यही फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल है। अब D.C. Generator है वो हमेशा फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम के ऊपर लागू होता है और D.C. Motor होती है वो हमेशा फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड रूल के ऊपर लागू होती है। तो इन दोनों में आपको कंफ्यूजन नहीं होना है। जनरेटर आए तो हमेशा राइट हैंड और यदि मोटर आए तो लेफ्ट हैंड। अब इसमें अपन देखते हैं कि Back E.M.F विरोधी विद्युत वाहक बल क्या होता है। जब किसी मोटर का जो आर्मेचर होता है वह क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र में घूमता है, तो आर्मेचर के चालकों में क्या होता है, विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। आर्मेचर है वह चुंबकीय क्षेत्र में घूमेगा तो उसमें क्या हो जाता है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण के कारण उसमें क्या हो जाएगा, एक विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। यह प्रेरित विद्युत वाहक बल आर्मेचर पर आरोपित विद्युत वाहक बल के विपरीत दिशा में कार्य करता है। यानी जो प्रेरित विद्युत वाहक बल होगा और आर्मेचर में जो विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है वह दोनों की दिशाएं होती है वह एक दूसरे के ऑपोजिट, एक दूसरे के विपरीत होती है। यही क्या कहलाता है, Back E.M.F कहलाता है। Back E.M.F को काउंटर E.M.F के नाम से भी जाना जाता है और Back E.M.F होता है उसे ईबी से प्रदर्शित करते हैं। इसका प्रतीक पूछे तो क्या होता है, ईबी होता है। अब इस विद्युत वाहक बल जो Back E.M.F अपने को मोटर में जनरेट हुआ है उसकी जो इक्वेशन की जो गणना करते हैं वो क्या होता है, जो जनरेटर की जो E.M.F equation होती है उसी के आधार पर किया जाता है। तो इस विद्युत वाहक बल यानी जो Back E.M.F का जो मान होता है वह जनरेटर की विद्युत वाहक बल समीकरण से ही ज्ञात करते हैं। तो ईबी का फॉर्मूला ईबी लिख दें यहाँ पे, तो यानी ईबी का मतलब क्या हो गया, Back E.M.F. इसका जो मान होता है वो होगा फाइव जेड एन पी बटा साठ इंटू ए। यहाँ पे सब लिखा हुआ है आपके ईबी क्या है, Back E.M.F, वोल्ट है इसकी यूनिट, फाई क्या है, प्रति पोल चुंबकीय फ्लक्स, और फ्लक्स की यूनिट क्या होती है, वेबर।
जेड आर्मेचर चालकों की संख्या, एन आर्मेचर की घूर्णन गति जो आरपीएम में होगी, पी पोल्स की संख्या और ए आर्मेचर वाइंडिंग में समानांतर समानांतर पथों की संख्या। अब ए का मान जो जनरेटर में मैंने आपको बताया वो का वो होगा, यदि लैप वाइंडिंग होगी तो ए का मान होगा वो पी के बराबर होगा, और यदि वेव वाइंडिंग दे रखी होगी तो ए का मान होता है वो हमेशा दो होगा, वो का वो इसी के ऊपर लागू होगा। अब देखते हैं इसके अंदर मोटर में दिया गया यदि वोल्टेज यानी अप्लाई वोल्टेज का मान होता है, अप्लाई वोल्टेज को आर्मेचर ड्रॉप के अलावा Back E.M.F को भी सहन करना पड़ता है, यानी मोटर का जो वोल्टेज होगा आर्मेचर ड्रॉप के साथ साथ उसके Back E.M.F का भी उसके ऊपर उसको असर होता है। यदि इसका अप्लाई वोल्टेज V दे रखा है और उसमें जो Back E.M.F है वह EB उत्पन्न होता है तो V बराबर क्या हो जाएगा, I A into R A plus E B, यानी जो अप्लाई वोल्टेज का जो मान होगा वह क्या हो जाएगा, आर्मेचर का ड्रॉप प्लस विरोधी विद्युत वाहक बल के योग के बराबर होगा। इससे अपन ई बी का मान निकाल सकते हैं, तो ई बी बराबर क्या हो जाएगा, V minus I A into R A. ये दोनों फॉर्मूले आपके इंपॉर्टेंट है जो आपको एम सी क्यूज में पूछे हुए हैं। तो ई बी का मान यदि आपको एक समीकरण के रूप में पूछे तब तो ये हो जाएगा, और टोटल यदि ई बी का मान होता है वो क्या हो जाएगा, V minus I A into R A. किया है तब आपको आई ए का मान मिल गया, तो आई ए बराबर क्या हो गया, V minus E B बटा आर ए। ये एक इम्पॉर्टेंट फॉर्मूला है जो एम सी क्यूज के अंदर पूछा जाता है। अब यहाँ पे आई ए क्या है, जहाँ पर आई ए आर्मेचर करंट है जो किस में होगी, एम्पियर में। वी क्या है, आरोपित विद्युत वाहक बल है जिसकी यूनिट क्या होगी, वोल्ट होगी। ई बी क्या है, Back E.M.F है, इसे विरोधी विद्युत वाहक बल भी कहते हैं या काउंटर E.M.F भी कहते हैं, इसकी यूनिट क्या होगी, वोल्ट। और आर ए क्या है, आर्मेचर का प्रतिरोध। तो आज की क्लास में यहीं पे समाप्त करती हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।